हेलो दोस्तों, house planner 2 channel में आप सब लोगों का स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त आर्किटेक्ट महिपाल। मैं आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं जिस प्लॉट की साइज है पचास बाई चालीस, पचास फीट हमारे पास प्लॉट की चौड़ाई है और चालीस फीट हमारे पास प्लॉट की लंबाई है। वेस्ट फेस है, पश्चिम दिशा की तरफ इसका मुख्य है, बाकी तीनों साइड अदर प्रॉपर्टी है, किन्हीं और का भूखंड है। तो चलिए दोस्तों इसकी शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, अगर बात करते हैं प्लॉट की चौड़ाई की, जो कि हमारी यहाँ से लेके यहाँ तक है, वो हमारे पास है पचास फीट। तो फिफ्टी फीट हमारे पास प्लॉट की विड्थ है और जो हमारी प्लॉट की लंबाई है यहाँ से लेके यहाँ सामने तक, वो हमारे पास है फोर्टी फीट, चालीस फीट हमारे पास प्लॉट की लंबाई है। तो पचास इंटू चालीस प्लॉट का एरिया हो गया। और वेस्ट फेस है, पश्चिम दिशा की तरफ इसका मुख्य है, बाकी तीनों साइड अदर प्रॉपर्टी की नहीं और का भूखंड है। तो चलिए दोस्तों इसकी पश्चिम दिशा से शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, हमारे पास आ रहा है दस फीट का मेन गेट। इस मेन गेट को हम जैसे खोलते हैं तो एंटर होते हैं पार्किंग एरिया के अंदर, जिसकी हमारे पास साइज है सत्रह फीट डेढ़ इंच बाई सत्रह फीट नौ इंच। यहाँ पर आप आराम से अपनी दो कार पार्क कर सकते हो। और मेन गेट किस तरफ चलते हैं, तो यहाँ पर देखिए सामने इस बेडरूम की दीवार तक हमने बालकोनी छोड़ रखी है, जिसकी हमारे पास साइज है चार फीट साढ़े चार इंच चौड़ाई के अंदर, ठीक है। और यहाँ तक है इस बेडरूम की दीवार तक, तो ये हमारे सामने बालकोनी हो गई। और ये हमारी हो गई कार पार्किंग, जो कि दो कार आराम से यहाँ पर आपकी पार्क हो जाएगी। फिर कार पार्किंग के जैसे सामने यहाँ पर देखिए हम जैसे दो स्टेयर अप करते हैं तो हमारे पास घर का मेन डोर आ रहा है, मुख्य दरवाजा चार फीट का। इस मेन डोर को हम जैसे खोलते हैं तो इसके जस्ट पास में यहाँ पर देखिए तीन फीट का दरवाजा और ये हमारा puja room बना हुआ है, जिसके हमारे पास साइज है पाँच फीट ऐसे और छः फीट ऐसे ये। और इस puja room की तीन फीट की विंडो सामने पार्किंग एरिया के अंदर निकल रही है। puja room से वापस बाहर आते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारे पास आ रहा लिविंग एरिया बना हुआ है, जिसकी हमारे पास साइज है तेरह फीट ऐसे और अठारह फीट नौ इंच ऐसे। ये हमारा पूरा लिविंग एरिया हो गया। यहाँ पर आप आराम से सोफे वगैरह यहाँ पर लगा सकते हो, ठीक है। तो तेरह बाई अट्ठारह फीट नौ इंच का यहाँ पर लिविंग एरिया हो गया। और यहाँ पर देखिए साढ़े तीन फीट का दरवाजा और एक बेडरूम आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है ग्यारह फीट ऐसे और तेरह फीट ऐसे। इससे पहले मैं आपको बताता हूँ कि नॉर्थ उत्तर दिशा के अंदर हमने यहाँ पर देखिए पूरी बालकोनी छोड़ रखी है, जिसकी हमारे पास साइज है तीन फीट साढ़े दस इंच चौड़ाई के अंदर, ठीक है। तो ये हमारी उत्तर दिशा के अंदर बालकोनी है और पीछे पूर्व दिशा के अंदर भी हमारी इस बेडरूम की दीवार तक यहाँ पर बालकोनी छोड़ रखी है, जिसकी हमारे पास साइज है तीन फीट साढ़े दस इंच, ताकि हमारे घर के अंदर वेंटिलेशन वगैरह कोई प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, इसलिए हमने यहाँ पर बालकोनी छोड़ रखी है ताकि विंडो वगैरह आराम से दे सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों ये साढ़े तीन फीट का दरवाजा और एक बेडरूम आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है ग्यारह फीट ऐसे और तेरह फीट ऐसे है। इस बेडरूम की चार फीट की विंडो उत्तर दिशा के अंदर निकल रही है और एक चार फीट की विंडो पीछे पूर्व दिशा के अंदर निकल रही है। इस बेडरूम से वापस बाहर आते हैं तो इसके जस्ट पास में यहाँ पे देखिए ढाई फीट का दरवाजा और कॉमन टॉयलेट आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है पाँच फीट ऐसे और छः फीट नौ इंच ऐसे। ये हमारा कॉमन टॉयलेट हो गया, जिसका दो फीट का वेंटिलेशन भी सेम पीछे बालकोनी के अंदर निकल रहा है। कॉमन टॉयलेट वापस बाहर आते हैं तो ये हमारा पूरा लिविंग एरिया हो गया। और लिविंग एरिया की इस तरफ चलते हैं, यहाँ पर देखिए हमारा स्टेयर केस है, यहाँ से अप करेंगे और यहाँ पर डाउन हो जाएंगे और साढ़े तीन फीट बाई साढ़े तीन फीट हमारे पास स्टेयर केस का लैंडिंग है, ठीक है। स्टेयर केस हो गया यहाँ पर आपका, ये आपका लिविंग एरिया हो गया। और फिर यहाँ पर देखिए ये साढ़े तीन फीट का दरवाजा और एक बेडरूम आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है ग्यारह फीट ऐसे और तेरह फीट ऐसे, ये हमारा बेडरूम हो गया, जिसकी एक तीन फीट की विंडो यहाँ पर ये जो बालकोनी छोड़ रखी है पीछे उसके अंदर निकल रही है और एक तीन फीट की विंडो इस किचन के पास में यहाँ पर हमने यूटिलिटी और वॉश एरिया छोड़ रखा है, जिसके अंदर इस बेडरूम की तीन फीट की विंडो निकल रही है। अब इस बेडरूम से वापस बाहर आते हैं, इसके जस्ट पास में यहाँ पर देखिए तीन फीट का दरवाजा और किचन आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है नौ फीट ऐसे और ग्यारह फीट ऐसे। ये हमारा किचन हो गया, जिसकी चार फीट की विंडो पीछे पूर्व दिशा के अंदर हमने यहाँ पर देखिए यूटिलिटी और वॉश एरिया छोड़ रखा है, जिसकी हमारे पास साइज़ है पाँच फीट ऐसे और ग्यारह फीट ऐसे। यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसके अंदर किचन की चार फीट की विंडो निकल रही है। मतलब यहाँ पर आप वॉशिंग मशीन वगैरह भी लगा सकते हो। और इसके अंदर जाने के लिए किचन से ढाई फीट का दरवाज़ा हमने दे रखा है। अब देखिए किचन से वापस बाहर आते हैं, इसके जस्ट पास में यहाँ पर देखिए, यहाँ पर चार फीट चौड़ाई के अंदर आर्च बना हुआ और ये हमारा आ रहा डाइनिंग एरिया, जिसकी हमारे पास साइज है नौ फीट तीन इंच बाई ग्यारह फीट। नौ फीट तीन इंच ऐसे और ग्यारह फीट ऐसे ये हमारा डाइनिंग एरिया हो गया। यहाँ पर आपकी डाइनिंग टेबल वगैरह लग जाएगी। और अब बात करते हैं किचन और डाइनिंग एरिया के बीच के अंदर, तो अगर आपको यहाँ पर देखिए हमने तीन फीट की विंडो दे रखी है, ताकि अगर कोई डाइनिंग एरिया के अंदर खाना वगैरह खा रहा है तो आपका किचन से कुछ भी लेना हो तो यहाँ से सीधा विंडो के थ्रू आप सर्व कर सकते हो, ठीक है। तो इसलिए आपको किचन से वापस दरवाजे से होकर यहाँ से आने की जरूरत नहीं, यहाँ सीधी विंडो से आप लोग सर्व कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपको गया डाइनिंग एरिया। डाइनिंग एरिया यहाँ पे देखिए साढ़े तीन फीट का दरवाजा और एक बेडरूम आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है ग्यारह फीट ऐसे और तेरह फीट ऐसे। ग्यारह बाई तेरह का बेडरूम हो गया, जिसकी एक चार फीट की विंडो सामने निकली और एक तीन फीट की विंडो जो सामने हमने बालकोनी छोड़ रखी है उसके अंदर निकल रही है। और इस बेडरूम के अटैच के अंदर यहाँ पे देखिए ढाई फीट का दरवाजा और अटैच टॉयलेट आ रहा है, जिसकी हमारे पास साइज है पाँच फीट ऐसे और आठ फीट तीन इंच ऐसे। ये अटैच टॉयलेट हो गया। इसका दो फीट का वेंटिलेशन भी सेम बालकोनी के अंदर निकल रहा है सामने। तो चलिए मैं आपको इसको जूम करके दिखाता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, इस प्रकार मैंने इसको डिजाइन किया है। ये पश्चिम दिशा हो गई, ये सामने बालकोनी, ये दस फीट का मेन गेट और ये आपका parking एरिया। और फिर यहाँ से उत्तर दिशा से लेके यहाँ पूर्व दिशा तक, यहाँ तक हमारी पूरी तीन फीट साढ़े दस इंच चौड़ाई के अंदर बालकोनी छोड़ रखी है। ये हमारा घर का मेन डोर, इसके जस्ट पास में यहाँ पे puja room, ये बेडरूम, ये कॉमन टॉयलेट, ये बेडरूम, ये लिविंग एरिया, यहाँ पर स्टेयर केस हो गया, ये किचन, इसके पीछे यूटिलिटी और वॉश एरिया, ये हमारा डाइनिंग एरिया, यहाँ पर बेडरूम और इस बेडरूम के अटैच टॉयलेट और ये सामने बालकोनी। तो चलिए मैं आपको इसको जूम करके दिखाता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो दोस्तों अगर ये डिज़ाइन आपको अच्छी लगती है तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। और अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके जो पास वाली बेल आइकन आती है उसको भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक्स।